हेलो दोस्तों, आज बनाएंगे सूजी और पोहे का इतना हल्का फुल्का टेस्टी नाश्ता किसे आप गर्मियों में रोज़ बनाना चाहेंगे। गर्मियों में तला भुना खाने का मन नहीं करता तो झटपट से बना लेना इस टेस्टी सी रेसिपी को। तो इसके लिए ना सूजी और जो पोहा लिया है इसकी बराबर क्वांटिटी होनी चाहिए। तो हमने लगभग एक कटोरी पोहा और एक कटोरी सूजी ली है। सूजी यहाँ पे बारीक या मोटी कोई भी ले सकते हैं। अब इसे एक बड़े बर्तन में डाल देंगे दोनों चीज़ें, सूजी और पोहा, और इसमें डालेंगे दो कप के जितना पानी और इन्हें अच्छे से मिला देंगे। सारी चीज़ों को बढ़िया से मिला देना है, अच्छे से मिला देना है ताकि पोहा और सूजी दोनों चीज़ें बहुत ही बढ़िया से फूल जाएं। ये वाला स्टेप बहुत ही अच्छे से करना ताकि सूजी और पोहा बढ़िया से फूल जाए। दो चम्मच के करीब पानी ऊपर से डाल देंगे और इसे ढक कर रख देंगे। अब हमने यहाँ पे पांच आलू को उबाल लिया है, उबाल कर इनका छिलका निकाल दिया है। अब इन्हें हम एक नाइफ से अच्छे से मैश कर लेंगे कुछ इस तरीके से। आप चाहे तो पटेटो मैशर से भी इन्हें मैश कर सकते हैं या फिर इन्हें कद्दूकस कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने आलू को बढ़िया से मैश कर लिया है। अब इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। जिस हिसाब से आप तीखा खाते हैं उस हिसाब से चिली फ्लेक्स डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। एक चम्मच हरी मिर्च डाल देंगे। साथ में डालेंगे आधा चम्मच हरी सौंफ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, साथ में डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर और इसमें डाल देंगे हम एक कटा हुआ बारीक प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज को पूरी तरह स्किप कर दीजिएगा। हरा धनिया डाल देंगे और सभी चीज़ों को हाथों से मिलाते हुए हमें इसकी चटपटी से स्टफिंग बनाकर तैयार करनी है। इसमें आप नींबू का रस या फिर अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। इस तरीके से हमें बढ़िया से इसका मसाला बना लेना है और ये देखिए बहुत ही चटपटा सा बढ़िया सा आलू का मसाला बनकर तैयार हो गया है। हाथों से बढ़िया से ये मसाला मिल जाता है। अब इसकी हमें छोटी सी बॉल्स बना लेनी है इस तरीके से, और जैसे हम आलू की टिक्की बनाते हैं ना, सेम वैसा ही शेप हमें इसको दे देना है। ये हमें आलू की टिक्की पहले ही बनाकर रख लेनी है कुछ इस तरीके से। जब तक हमने ये टिक्कियाँ बनाई तब तक ये सूजी और पोहा भी अच्छे से भीग गया और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा सख्त हो गया है क्योंकि इसने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसमें भी डाल देंगे आधा चम्मच के करीब नमक या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, और इसमें डालेंगे आधा कप जितना पानी। आधा कप पानी डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। इस जगह पे आप ना थोड़ा सा दही या छाछ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आज मैं बना रही हूँ बिना दही बिना छाछ का इस्तेमाल किए बहुत ही टेस्टी नाश्ता। सभी चीज़ों को मिला लेंगे और जब ये फूल जाए तब इसे डाल देंगे मिक्सी जार में। इससे ये बहुत ही अच्छे से ब्लेंड होगा। जब ये अच्छे से पोहा सूजी फूल जाती है तो इसका जो बैटर बनता है बहुत ही स्मूथ परफेक्ट बनता है। इसमें आधा कप पानी डालकर इसको हमें ग्राइंड कर लेना है और ये देखिए कितना स्मूथ सा बैटर बनकर तैयार हो गया है। तो इसे हमने सेम उसी बर्तन में निकाल लिया है। अब इसे ना हमें थोड़ा सा फेंटना है। इसे हमें एक से दो मिनट के लिए इसे फेंटेंगे ना तो ये बहुत ही फूला फूला फ्लफी सा नाश्ता बनकर तैयार होगा। इस तरीके से हमें इसे अच्छे से एक मिनट के लिए फेंट लेना है। अब इसमें डालेंगे हम इनो सैशे। इससे ये नाश्ता बहुत ही फ्लफी सा बनेगा क्योंकि हमने यहाँ पे दही या फिर छाछ का इस्तेमाल नहीं किया तो फिर हम इनो का इस्तेमाल करेंगे। इनो के ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि इनो एक्टिवेट हो जाए और इसे एक ही डायरेक्शन में अच्छे से मिक्स कर देंगे। बैटर बनकर तैयार है। तो यहाँ पे हमने तीन कटोरियाँ ली हैं। अब इनको हम ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर देंगे ताकि जो नाश्ता बनाए वो बिल्कुल भी इन कटोरियों में चिपके नहीं और ये आसानी से निकल आए। तो इसको इस तरीके से ब्रश से अच्छे से तेल लगा देंगे। सारी कटोरियाँ हमने ग्रीस करके रख ली हैं बढ़िया से। अब इसमें हमने जो बैटर बनाकर रखा है एक एक चम्मच बैटर डाल देंगे। इसके पहले ध्यान ये रखिए, जिस चीज़ में आप इन्हें स्टीम करें, कढ़ाई या स्टीमर में, उसमें पानी पहले ही गर्म करें, तभी आप इस बैटर में इनो को ऐड करें। इधर हमारा स्टीमर भी एकदम बनकर तैयार है, बढ़िया सा पानी उबल रहा है। तो तीनों कटोरियों को अरेंज कर देंगे और इसे ढक देंगे। इसे हम दो से तीन मिनट के लिए ही ढककर रखेंगे और दो मिनट में यह अच्छे से एकदम परफेक्ट इडली जैसी बनकर तैयार हो गई हैं। बहुत ही सॉफ्ट सी बनकर तैयार हुई हैं। अब ना इसके ऊपर रख देंगे जो हमने आलू की टिक्कियाँ बनाई हैं वो रख देंगे और इसके ऊपर जो बाकी बचा हुआ बैटर है वो डाल देंगे। ये नाश्ता बहुत ही चटपटा, हेल्दी, टेस्टी सा बनकर तैयार होता है जो खाने में बहुत ही मज़े का लगता है। इसे आप वेट लॉस में भी खा सकते हैं, सुबह के ब्रेकफास्ट में बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी, लाइट वेट सा नाश्ता बनकर तैयार होता है। सारी कटोरियों में बैटर को डाल देंगे और बस इसे ढककर स्टीम होने के लिए छोड़ देंगे तीन से चार मिनट के लिए। तीन से चार मिनट में ये अच्छे से पककर तैयार हो गया है और ये देखिए कितना बढ़िया सा नाश्ता बनकर तैयार हो गया। तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और कटोरियों को निकाल लेंगे बाहर। जब ये ठंडा हो जाए तब इनको हम डीमोल्ड करेंगे। तो पहले यहाँ पे डीमोल्ड नहीं करेंगे। अब यहाँ पे हमने एक पैन लिया है। पैन में ब्रश से हल्का सा ऑयल लगाएंगे ताकि ये नाश्ता और भी ज़्यादा इसे बढ़िया और मज़े का बना सकें। तो ये देखिए हमने सारी जो इडलियाँ बनाकर तैयार की हैं, जो नाश्ता बनाकर तैयार किया है, वो कितना फ्लफ़ी और जालीदार बनकर तैयार हुआ है, वो भी बिना दही, बिना बेकिंग पाउडर के। और ये देखिए सारी जो हमने इडलियाँ या फिर आप इसे नाश्ता बोल सकते हैं, इसे हल्का सा सेकेंगे ताकि ये ऊपर से थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए, खाने में अच्छा लगे। आप चाहें तो इन्हें बिना सेक के ऐसे ही सर्व कर सकते हैं।
तो मीडियम फ्लेम पे हमने हल्के से पैन को गरम किया और दोनों तरफ से उलट पलट करते हुए हल्का सा कलर आने तक इसे हम सेक लेंगे। इससे काफ़ी ज़्यादा टेस्ट में फ़र्क आ जाता है। अगर आप ऐसे ही खाना पसंद करते हैं तो ऐसे ही खाइएगा, बहुत ही बढ़िया लगेगा। और उलट पलट करते हुए हमने दो मिनट के लिए इन्हें अच्छे से सेक लिया तो देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है, देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। बस ये हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। अब इसे आप मनपसंद चटनी सॉस के साथ सर्व करिएगा। तो मैंने आज इसे हरे धनिया टमाटर की चटनी के साथ और सॉस के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो नारियल की चटनी भी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सा ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। बिल्कुल सिंपल तरीके से घर की ही बेसिक सामान से बनने वाला ये हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बच्चे से लेकर बड़ों तक सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। बनाने में आसान तो है ही, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसके आगे आप इडली, समोसा, बर्गर खाना भूल जाएंगे जब ये हेल्दी सा नाश्ता बनाएंगे। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो।